नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मीन राशि वालों, जुलाई का महीना आपके लिए बहुत ही खूबसूरत है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति अपने ही राशि धनु राशि में लौट आए हैं और उनको साथ मिला है यहाँ पर केतु का। अब शनिदेव हो गए हैं अकेले अपने घर मकर राशि में। बुध देव इस जुलाई के महीने में मार्गी होंगे और सूर्यदेव कर्क राशि में आएंगे। हालांकि जुलाई की 5 जुलाई को उपछाया चंद्र ग्रहण भी लगने जा रहा है और तमाम स्थितियां कुछ ऐस इस अंदाज में आपके जीवन में बड़े बदलाव लेकर आएंगे। आज हम यही आपसे साझा करेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं मेष राशि वालों आपके लिए कुल मिलाकर ये जो जुलाई का महीना है क्या कुछ देगा। देखिए, आपकी राशि में मंगल देव विराजमान हैं, यानी आपके लग्न में। अब यहाँ पर थोड़ा सा कष्ट तो है स्वास्थ्य का, लेकिन दूसरी तरफ आप बुद्धिमान होंगे। आपकी जो बुद्धि है वो कहीं दूर तलक जाएगी और आप में जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो बढ़ेगा। दूसरी तरफ आकस्मिक रूप से जीवन में आ, कुछ चीज़ें ऐसी भी होंगी जो मंगलदेव बिगाड़ेंगे, लेकिन क्या आप ठीक करें कैसे, कौन से ग्रह आपकी रक्षा करेंगे? तो चलिए सबसे पहले तो जानते हैं आपके करियर के बारे में। तो मीन राशि वालों, जुलाई के महीने में आपके करियर की बात की जाए तो देखिए यहाँ सबसे पहले आ, आपके करियर में देवगुरु बृहस्पति आपके दसम भाव में हैं। अब यहाँ पर आपको कर्मठ बना रहे हैं, यानी कि आप कर्म प्रधान हो जाइएगा और आप में जितनी भी क्षमता है आप जी जान से काम भी कीजिएगा। इसमें आप में जो ज्ञान है, आप में जो विवेक है, उसका इस्तेमाल कीजिएगा और तमाम क्षेत्रों में आप चुनौतियों पर अपना दबदबा कायम रखिएगा। आपके जो शत्रु विरोधी हैं, हालांकि आपके विरोध में बहुत सारी चीज़ें भी क्रिएट कर सकते हैं, षड्यंत्र रचेंगे, लेकिन देवगुरु और शनिदेव दोनों ही आपकी रक्षा करते दिखते हैं। इसके अलावे शुक्रदेव आपके तीसरे भाव में हैं। अब यहाँ पर आपका जो साथ लोग काम करते हैं, आप जिनके साथ काम करते हैं, उन सभी के साथ आपको मिलेगा और इन सब के साथ आप बस दोस्ताना आपका एक बॉन्डिंग बनेगा, जिसके कारण चीज़ें बिल्कुल आपके पक्ष में रहेगी। इस समय जो आपके जीवन साथी हैं, सही मायने में एक सच्चे मित्र की भांति आपको एक सही रास्ता भी दिखाएंगे। वैसे एकादश भाव में आपके शनिदेव हैं, तो आपके जीवन में शत्रु विरोधी आपके दबे ही रहेंगे। आपके जो अधिकारी हैं वो आपका आपके साथ हैं, आपके काम को सराहना करेंगे। हालांकि आपको थोड़े से अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा, क्योंकि लग्न में मंगल देव बैठकर थोड़ी सी वाणी में उग्रता दे रहे हैं, तो थोड़े से यहाँ पर आपको खुद ही कंट्रोल करना है।
इस समय इस बात का ध्यान रखिए कि अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं तो जो भी निर्णय आप लोग करें, मिल बैठ कर करें। इस समय कोई बड़ा निर्णय ना लें जुलाई के महीने में। हालाँकि धन के मामलों में धीरे धीरे स्थिति अच्छी होगी, लेकिन समझते हैं आप आपके आर्थिक पक्ष कैसा रहेगा इस जुलाई के महीने में। देखिए, एकादश भाव में शनिदेव हैं। अब शनि की सबसे अनुकूल स्थिति यही होती है क्योंकि ग्यारहवें भाव में बैठकर वो भी एक छत्र राज्य बनाकर बैठे हुए हैं। अब ऐसे में इनकम के जो साधन अभी तक आपके पास नहीं थे, आप पैसों के लिए मोहताज थे, तो अब पैसे आने के साधन बनेंगे। आप अपनी काबिलियत के दम पर हर स्थिति को संभाल लेंगे और धन के मामलों में लाभदायक समय भी है, क्योंकि अस्थायी स्रोत बनेंगे धन आने के। यानी आपको कहाँ से पैसे आना है आपको खुद समझ में नहीं आएगा, चीज़ें बिल्कुल आपके पक्ष में आने लगेगी। धीरे धीरे धन के मामलों में मजबूत होंगे, बैंक बैलेंस बढ़ेगा। अभी तक जो आपका बिजनेस चल नहीं पा रहा था एक बार फिर से दौड़ेगा और जो भी आपका लॉस हुआ है उसका भी रिकवरी करेगा ये जुलाई का महीना। हालाँकि मंगलदेव लग्न में है तो आपको स्ट्रांग तो बना रहे हैं, लेकिन जो चुनौतियाँ हैं धन के मामलों में उसको ख़त्म करेंगे। हालाँकि द्वितीय और नवम भाव के स्वामी मंगल, ग्यारहवें भाव के स्वामी शनिदेव की दृष्टि भी है, तो ऐसे में यहाँ पर आकस्मिक धन लाभ के योग बनेगा और ये लाभ आपको बहुत हद तक मजबूती देगा और इस समय आपको इसका फ़ायदा हो रहा है। हालाँकि तो यहाँ चीज़ें बेहतर है। लेकिन अब हम बात करें अगर आपके पढ़ाई की, जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ये वक्त बहुत ही उत्तम रहेगा, क्योंकि आपको पढ़ाई में मज़ा भी आएगा और चीज़ें आपके बिल्कुल पक्ष में है, क्योंकि अब आपका दिमाग बहुत ही शार्प है, देवगुरु बृहस्पति की कृपा बरस रही है, तो यकीनन विद्यार्थियों के लिए ये वक्त अच्छा है। पढ़ाई पे फोकस बनाए रखें। अगर आप उच्च शिक्षा के लिए बाहर जाना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं, तो कागजात वगैरह जैसे आगे बढ़ाना है, आपको कोई फॉर्म फिलअप करना है, वो तमाम चीज़ें आप इस महीने में कर सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखती और पढ़ाई पर से आपका ध्यान नहीं भटकेगा, इसलिए आप तैयार रहें चीज़ों को बेहतर तरीके से मैनेज करने के लिए। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम आपके घर परिवार की बात करें तो देखिए पारिवारिक जीवन इस समय थोड़ी बहुत समस्याएँ यहाँ पे आपको जीवन में आ सकती है, क्योंकि आपके जो मंगल देव है ये कुटुंब के लोगों का यहाँ पर मदद तो लोग करेंगे, लेकिन आपके चतुर्थ भाव में राहु, सूर्य और बुध हैं। ऐसे में परिवार में एक दूसरे पर लांछन लगाना, अपनों के साथ किसी बात को लेकर उल्टी सीधी बातें हो जाना, लोग एक दूसरे को बेवजह बदनाम करें, ऐसी चीज़ें हो सकती है। यानी परिवार में दरार डालने का काम मंगल कर रहे हैं। अब माता पिता के स्वास्थ्य का भी आपको ख्याल रखना होगा। हालाँकि आपके जो छोटे भाई बहन हैं उनके साथ फिर भी आपकी निभेगी, बढ़िया रहेगी, लेकिन जैसे ही सूर्य का राशि परिवर्तन होगा, सूर्य कर्क राशि में जाएंगे, तब यहाँ से आपके सूर्य का गोचर चूंकि पंचम भाव में कर्क राशि में होगा तो उस समय शनिदेव की दृष्टि भी होगी। अब ऐसे में संतान को लेकर थोड़ी सी मुश्किलें बढ़ेगी, लेकिन पारिवारिक जीवन फिर भी थोड़ा सा बेहतर होना शुरू होगा। और इस समय आप या तो अपना मकान खरीदने की सोचेंगे या फिर चेंज करने की, ऐसी संभावना बन सकती है, तो इसके लिए आपको तैयार रहना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ अगर आपके लव लाइफ की बात की जाए, वैवाहिक जीवन की बात की जाए, तो देखिए प्यार के मामलों में आप किसी भी कीमत पर अपने लव को खोना नहीं चाहेंगे आपको, क्योंकि यहाँ पर बहुत सपोर्ट भी मिल रहा है और जीवन में प्यार की दस्तक चूंकि हो रही है, यानी आप सिंगल हैं तो आप ये मान के चलिए कि आपकी लाइफ में कोई आएगा ही आएगा, विपरीत लिंगी। और अगर आप अविवाहित हैं तो आपका विवाह तय होने के चांसेस बढ़ गए, या हो सकते हैं रिश्ते वगैरह हो इस समय, हालांकि अभी तो विवाह नहीं होगा लेकिन हाँ रिश्ते वगैरह हो सकते हैं। तो यहाँ पर आपका कोई अपना आपको हमेशा ही लगेगा कोई सपोर्ट कर रहा है, हालांकि लव लाइफ बेहतर तरीके से चलेगी। और यहाँ पर बस ये समझ लें कि बेवजह के खर्चे करने से बचिए और गलत नज़रिए से अपने लव को मत देखिए, नहीं तो आप बदनाम भी हो जाएंगे सरे बाजार। तो थोड़ा सा इन भी बातों का ध्यान रखिएगा और अपने लव लाइफ को बेहतर बनाइए। लेकिन वैवाहिक जीवन की बात करें तो देखिए यहाँ पर सप्तम भाव पर मंगल की पूर्ण दृष्टि है, लग्न में बैठे हैं मंगल और सप्तम भाव को देख रहे हैं। अब सप्तम भाव का जो स्वामी है बुध चतुर्थ भाव में राहु के साथ हैं, सूर्य गुरु के प्रभाव में है। ऐसे में क्या होगा ना कि जीवन साथी और परिवार के प्रति आप दायित्व का निर्वाह भी करेंगे, लेकिन फिर भी घर में कुछ ना कुछ बहस जैसी चीज़ें, कोई ना कोई बात का मुद्दा बन जाना जैसी चीज़ें हो सकती है। तो इसके लिए आपको पहले से तैयार रहना है। और माता पिता से आपके जीवन साथी का हो सकता है इसमें अनबन हो, तो उसको भी आपको संभालना होगा। हालांकि किसी भी तरह की बातों को बढ़ाने से बचिए, वाद विवाद मत कीजिए। दाम्पत्य जीवन में कोई तनाव है तो उसको संभालने की कोशिश कीजिए। उपाय क्या करें ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन अब समझते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में। देखिए यहाँ मीन राशि वालों स्वास्थ्य की बात की जाए तो आपकी राशि का स्वामी दसम भाव में धनु राशि में है। अब आप काफ़ी बिजी भी रहेंगे, व्यस्त हैं, कर्म प्रधान हो रहे हैं और इसकी वजह से आप स्वास्थ्य का ध्यान नहीं दे पाएंगे। अब इसका तो आपको ध्यान रखना ही है। मानसिक और शारीरिक दोनों ही तरह से खुद को आराम दीजिए, नहीं तो आपको परेशानी हो सकती है, थकावट होगी। शारीरिक श्रम आप कर रहे हो, आप मानसिक श्रम कर रहे हो और आराम नहीं दे रहे हो, तो ये भी तो शरीर एक मशीन ही है, तो मशीन को भी थोड़ी सी रेस्ट चाहिए होगी, तो ऐसा आपको समझना चाहिए। वैसे राहु, सूर्य, बुध तीनों हैं आपके चतुर्थ भाव में और देवगुरु बृहस्पति केतु के साथ हैं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि अपने स्वास्थ्य का बहुत ख्याल रखें, खासकर हार्ट सीने से संबंधित कोई चीज़, ज़्यादा ऑयली खाना खाने से बचिए और जहाँ तक संभव हो आप टेंशन कम लीजिए। आवश्यकता पड़ने पर डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए क्योंकि ये आपके लिए आवश्यक रहेगा। अब क्या उपाय करें कि चीज़ें इस महीने में बिल्कुल आपके पक्ष में आ जाए? तो देखिए मीन राशि वालों, जुलाई के महीने में आप यहाँ पर शनिदेव चूँकि आपके ऊपर कृपा तो बरसा रहे हैं, पर रोज़ शाम में ओम संग शनिचराय नमः का जप कर सकते हैं। और दूसरी तरफ इस समय देवगुरु बृहस्पति भी कृपा बरसा रहे हैं, तो रोज़ नहाने के बाद केसर या हल्दी का तिलक अपने माथे पे लगाइए। आप चाहें तो हल्दी की गांठ भी अपने पॉकेट में पीले कपड़े में लपेट कर या पर्स में रख सकते हैं। और संभव हो तो हनुमान चालीसा पढ़कर ही दिन की शुरुआत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी मंगल देव जीवन में शांति भी भंग कर रहे हैं और बस जीवन को लगेगा जैसे कि जलेबी की तरह उलझा न दे, इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। वैसे थोड़ा सा मन आपका धन के लिए बेचैन रहेगा, पर अमूमन धन आ ही जाएगा, लेकिन हाँ कोई बिगड़ा हुआ रिश्ता आपका यहाँ बेहतर भी करेंगे मंगल, इसलिए कुछ चीज़ें आपके विपक्ष में जाएंगी, कुछ पक्ष में आएंगी, लेकिन उपाय करें तमाम चीज़ें बेहतर रहेगी। हनुमान चालीसा रोज़ पढ़ें और हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव।